दोस्तों मैं हर वीडियो में ज्ञान पेलता रहता हूं कि 10,000 के नीचे ये फोन खरीद लो, 20,000 के नीचे ये फोन खरीद लो, और अगर ये फोन आप खरीदते हो तो आपका सारा का सारा पैसा बर्बाद।
1 7 एक्शन।
तो अगर ये फोन आप खरीदते हो तो आपका सारा का सारा पैसा वसूल हो जाएगा। लेकिन जब बात आती है भाई अपने पे, अगर आपकी जगह मैं हूं और मुझे कोई फोन खरीदना है तो मैं इनमें से कौन सा फोन खरीदूंगा? मतलब जो मैं आपको हर बजट में 4-5 फोन बताता हूँ, उन फोन में मेरा फेवरेट फोन कौन सा होगा अलग अलग बजट में। अब देखो इस वीडियो में मैं सिर्फ फोन के नाम लूंगा, फोन खरीदने नहीं जाऊंगा, और जब खरीदने का टाइम आएगा तो आपसे पैसे मांग लूंगा।
ला बाबा ला। अमीर आदमी देखा नहीं कि भिखारी की तरह भीख मांगना शुरू।
तो खैर टॉपिक पे आते हैं, शुरुआत करते हैं 10,000 से। अगर 10,000 रुपये मान लो मेरा बजट है, वो भी औकात के बाहर है <coughs> लेकिन मान लो कि 10,000 रुपये है मेरे पास और मुझे कोई फ़ोन खरीदना है, तो वहाँ पर मुझे पोको M5 काफ़ी अच्छा लगता है। <laughs> लेकिन भाई आजकल जो पोको के फ़ोन में दिक्कत चल रही है ना, बहुत डर लगता है। <laughs> तो इसके अलावा मैं Realme N55 खरीद सकता हूँ जो कि 10,000 के ऊपर है। या तो कार्ड ऑफर में खरीद लूंगा या फिर 1,000 रुपये एक्स्ट्रा भी देना पड़े तो भी मुझे वो थोड़ा वर्थ लगता है। हाँ, उसमें गेमिंग अच्छी नहीं होगी, वो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। गेमिंग के लिए दूसरे ऑप्शन है, लेकिन मेरे लिए वो बेस्ट रहेगा। अब मान लो कि जैसे तैसे करके भाई मेरा बजट हो गया 15,000, और अगर 15,000 रुपये में मुझे कोई फ़ोन खरीदना है तो वहां पर मैं कौन सा फ़ोन खरीदूंगा? तो यहाँ पर दो ऑप्शन है। एक है Infinix Note 30, जिसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में बात की थी, वो काफी अच्छा ऑप्शन है, और दूसरा है Moto G62। अब जो Infinix Note 30 है वो भाई 15,000 रुपये में आपको 45 वाट की चार्जिंग दे रहा है, रिवर्स चार्जिंग का सपोर्ट दे रहा है। उसके बाद उसमें आपको बाईपास चार्जिंग मिलती है जो कि नई टेक्नोलॉजी है, मतलब किसी फोन में नहीं मिलती उस प्राइस में। उसके बाद 108 मेगापिक्सल का कैमरा जो कि अच्छा आउटपुट देता है और ठीक ठाक गेमिंग भी हो जाती है और मेरा भी काम हो जाएगा कैमरा का, मतलब मैं जो वीडियो शूट करता हूँ अपने चैनल के लिए। इसके बाद मान लेते हैं कि भाई कहीं से जुगाड़ करके या फिर डाका डाल के 20,000 रुपये बजट हो गया मेरा, और 20,000 रुपये में मुझे फ़ोन खरीदना है। अब यहाँ पर ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है, मेरा फेवरेट भाई Redmi K50 है। उसको पिक करने के पीछे रीज़न क्या, देखो उसका प्रोसेसर, मतलब देखो मेरा जो काम होता है एडिटिंग वगैरह का, तो वो चीज़ वो हैंडल कर लेगा। उसके बाद प्रोसेसर अच्छा है तो टाइम पास में कभी गेमिंग भी कर लेंगे। बस एक ही जगह जहाँ पर ये फीलिंग आएगी मुझे कि उसका कैमरा, वो थोड़ा सा मुझे मैनेज करना पड़ेगा। अब इसके बाद स्टार्ट होते हैं मेरे औकात के बाहर के बजट। स्टार्ट करते हैं 25,000 के नीचे से। तो वहाँ पर 25,000 में मुझे बहुत सारे ऑप्शंस है भाई, मतलब एक कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। iQOO Neo 6 है, Poco F4 है, उसके बाद Realme GT Neo 3T आजकल 30,000 के ऊपर जाकर बैठा है, लेकिन आएगा, ज़्यादा दिन हवा में नहीं उड़ेगा, <laughs> आएगा अपनी सही प्राइस पे। उसके बाद Redmi Note 12 Pro, Realme 11 Pro, Lava Agni 2, बहुत सारे ऑप्शंस है। तो जितने भी ऑप्शंस है उनमें अगर मुझे पिक करना हो तो मैं कौन सा पिक करूंगा? अगर मेरी रिक्वायरमेंट गेमिंग की है, मुझे गेमिंग करनी है, तो मैं iQOO Neo 6 के साथ चला जाऊंगा, मतलब <laughs> उसको खरीद लूंगा, कहीं उसके साथ भाग नहीं जाऊंगा। मुझे गेमिंग नहीं करनी तो मैं Realme 11 Pro खरीद लूंगा, वो ठीक है मेरे लिए। फिर इसके बाद औकात के बाहर बजट 2 यानी अंडर 30,000 कौन सा फोन खरीदूंगा? मैं यहाँ पर खरीदूंगा iQOO Neo 7। इसका भाई परफॉर्मेंस अच्छा है तो गेमिंग हो जाएगी, मेरी एडिटिंग वगैरह हो जाएगी, उसके बाद डिस्प्ले अच्छा, कंटेंट वगैरह देख लूंगा, फास्ट चार्जिंग, कैमरा भी अच्छा है इसका। और अगर अंडर 35,000 खरीदना है तो इसका बड़ा भाई खरीद लूंगा iQOO Neo 7 Pro। <laughs> बड़ा भाई मतलब इंसान की नहीं बात हो रही, फोन की बात हो रही। तो अंडर 35,000 भाई one of the best phone है, मुझे लगता है कि आज के टाइम पे उससे बेस्ट फोन आपको नहीं मिलेगा। और 40,000 में अगर नथिंग फोन 2 मिल जाए तो फिर उसको कंसिडर कर सकते हैं, और उसके ऊपर की बात करने की जरूरत नहीं है भाई, वहां पर बहुत सारे ऑप्शन है, आपको सैमसंग के S23 या फिर आईफोन के काफ़ी सारे फ़ोन मिल जाएंगे, तो उस बजट में नहीं जाएंगे, 40,000 तक ही रखते हैं, जो कि वो ही मेरे लिए बहुत ज़्यादा लोड है भाई, मतलब वहाँ तक पता नहीं कब पहुँचूंगा। बाकी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और ये थे मेरे फेवरेट फ़ोन्स जो हर बजट के मैंने बता दिए, और हो सकता है कि आपकी पसंद मुझसे अलग हो, और हो सकती है भाई हर इंसान अलग होता है, तो आप अपनी पसंद चाहे तो कमेंट में बता सकते हो।